पर्वतीय क्षेत्रों से लोगों का पलायन दिनों दिन बढ़ता जा रहा है और लोग अपनी पारंपरिक खेती को छोड़ रहे हैं, जिसका कि मुख्य कारण है जंगली जानवरों के द्वारा होने वाला खेती में नुकसान। और इस नुकसान के लिए किसानों के पास एक विकल्प है मशरूम उत्पादन। मशरूम एक ऐसी फसल है जिसको कि किसान भाई आराम से कमरे में लेकर के खेती कर सकते हैं और आजकल मशरूम की कई प्रजातियां उपलब्ध हैं जिसको अपना करके वो पूरे वर्ष मशरूम की खेती कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पे Button mushroom, ढींगरी मशरूम, दूधिया मशरूम, ये ऐसे मशरूम हैं जिसके द्वारा किसान पूरे साल खेती कर सकते हैं, क्योंकि इन मशरूम के लिए जो आवश्यक तापक्रम है वो अलग-अलग है। अगर हम Button Mushroom की बात करते हैं तो Button Mushroom को उगाने के लिए आवश्यक तापक्रम 14 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड होती है, जबकि ढिंगरी मशरूम के उत्पादन हेतु तापक्रम 20 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तथा दूधिया मशरूम के लिए 28 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम की आवश्यकता होती है। दूसरी चीज़, मशरूम प्रति इकाई क्षेत्रफल में ज़्यादा उपज देने वाली फसल है। इसको कमरे के अंदर करते हैं और कमरे के अंदर हम रैक बना करके इसकी खेती करते हैं। अतः हम एक ही कमरे से करीब 3 से 4 गुना क्षेत्रफल से ज़्यादा उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। मशरूम पौष्टिक गुणों से युक्त होता है तथा कई ऐसे मशरूम हैं जिसमें कि औषधि गुण भी होता है। मशरूम में रेशा ज़्यादा होने की वजह से ये पेट के बीमारियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर हम बात करते हैं मशरूम उत्पादन की, एक सीमांत स्तर पर मशरूम उत्पादन के लिए किसान भाइयों को एक झोपड़ी की जरूरत पड़ती है और उस झोपड़ी को लगा करके वो मशरूम की खेती कर सकते हैं। मुख्य रूप से पर्वतीय क्षेत्रों में Button Mushroom और ढींगरी मशरूम, ये दो मशरूम प्रचलित हैं। Button Mushroom के लिए किसान भाइयों को जाड़े के समय में इसकी खेती कर सकते हैं, क्योंकि इसके लिए जो तापक्रम है वो 14 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड चाहिए होता है और अक्टूबर के महीने से लेकर के मार्च तक किसान भाई इसकी खेती कर सकते हैं। सर्वप्रथम Button Mushroom उत्पादन की कई प्रक्रिया होती हैं। उसमें सर्वप्रथम किसान भाइयों को कंपोस्ट बनाने की आवश्यकता होती है और कंपोस्ट बनने के बाद उसमें उनको बीज मिलाने की आवश्यकता होती है। और जब एक बार कंपोस्ट में बीज का फैलाव हो जाता है तो उसके ऊपर हम केसिंग मृदा की परत बिछाते हैं और उसके बाद हमारी मशरूम उत्पादन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। अगर हम ध्यान दें तो कंपोस्ट बनाने की दो विधियां होती हैं। पहली विधि है दीर्घ अवधि विधि और दूसरी विधि है लघु अवधि विधि। विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, इस संस्थान में लघु अवधि विधि द्वारा कंपोस्ट, पाश्चरीकृत कंपोस्ट बनाई जाती है और यह कंपोस्ट किसानों को भी सप्लाई किया जाता है। लघु अवधि विधि द्वारा कंपोस्ट बनाने में मुख्य रूप से हमें गेहूं के भूसे की जरूरत पड़ती है और इस भूसे के भार के आधार पर इसमें 60 से 70% मुर्गी की खाद, 6% चोकर, सात प्रतिशत जिप्सम और एक दशमलव पाँच प्रतिशत यूरिया की आवश्यकता होती है। सर्वप्रथम हम गेहूं के भूसे को अच्छी तरह से भिगोते हैं और भिगोने के बाद ये सारी चीज़ों को उसमें अच्छी प्रकार से मिलाते हैं। मिलाने के बाद इसमें करीब नमी की मात्रा 75 से 80 प्रतिशत तक होनी चाहिए और उसके बाद हम इसकी एक ढेर तैयार करते हैं और ढेर की जो ऊंचाई और चौड़ाई होती है वो करीब करीब पाँच फीट के आसपास होती है। इसके बाद करीब दो दिन में ढेर का तापमान बढ़ना शुरू हो जाता है और वो तापमान 75 से 80 डिग्री सेंटीग्रेड तक आ जाता है। इसके तीसरे दिन, ढेर बनाने के तीसरे दिन हम इस ढेर की पहली पलटाई करते हैं और पाँचवें दिन इसकी दूसरी पलटाई करते हैं, सातवें दिन तीसरी पलटाई करते हैं, चौथे नौवें दिन चौथी पलटाई करते हैं और फिर ग्यारहवें दिन हम इसको पाश्चरीकरण कक्ष में डाल देते हैं। पाश्चरीकरण कक्ष में इसको हम छः से सात दिन तक रखते हैं। हम पाश्चरीकरण कक्ष में धीरे धीरे कक्ष का तापमान बढ़ा करके अंठावन से साठ डिग्री सेंटीग्रेड तक ले जाते हैं और इस तापमान को हम आठ से बारह घंटे तक मेंटेन करते हैं। उसके बाद इसमें हम धीरे धीरे फ्रेश एयर देते हैं और फ्रेश एयर के बाद हम इसकी कंडीशनिंग करते हैं और धीरे धीरे तापमान जब कंपोस्ट का कमरे के तापमान के बराबर आ जाता है तो हमारी कंपोस्ट तैयार हो जाती है। लेकिन कंपोस्ट तैयार होने के पहले हमें कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए, जैसे कि कंपोस्ट में जो नमी की मात्रा है वो अड़सठ प्रतिशत तक होनी चाहिए। इसका जो पीएच मान है वो सात दशमलव दो से सात दशमलव पाँच के मध्य होना चाहिए। ये भूरे रंग का होना चाहिए, इसमें किसी प्रकार की गंध नहीं आनी चाहिए, खासतौर से अमोनिया की गंध नहीं आनी चाहिए, या वैज्ञानिक भाषा में कहें तो इसमें जो अमोनिया की मात्रा है वो आठ से बारह पीपीएम से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें हमारी कंपोस्ट में होती हैं तो फिर हम कंपोस्ट को स्पॉन के कक्ष में डाल करके उसमें हम इसमें बीज मिलाते हैं। जो हमारी बीज मिलाने की दर होती है वो प्रति क्विंटल कंपोस्ट भार पे हम साढ़े सात सौ ग्राम बीज मिला करके और फिर हम इसको 10 से 12 किलो बैग में भरते हैं, पॉलीथीन बैग में भरते हैं और बैग में भरने के बाद इस बैग को हम अपने फसल कक्ष में रख लेते हैं, जहां की तापमान 18 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच होता है। हम ये देखते हैं कि करीब 12 से 14 दिन में हमारे कंपोस्ट में पूर्ण रूप से सफ़ेदी फैल जाती है, जिसे हम कहते हैं कि स्पॉन रन हो गया है। इसके बाद हमको इसके ऊपर आवरण मृदा बिछाने की आवश्यकता होती है। किसान भाई, आवरण मृदा बनाने के लिए आपको तीन भाग सड़ी हुई दो साल पुरानी गोबर की खाद और एक भाग बलुई की मिट्टी, बलुई मिट्टी या फिर पुरानी स्पेंट कंपोस्ट की आवश्यकता होती है। इसकी अच्छी तरह से सफाई करके इसको हम चार प्रतिशत फॉर्मलिन का घोल बना करके अड़तालीस से बहत्तर घंटे तक उपचारित करते हैं और इसके पश्चात हम बस मशरूम के बैग को खोल करके करीब तीन से चार सेंटीमीटर मोटी परत इसके ऊपर हम बिछाते हैं और दूसरे दिन से इसके ऊपर हम पानी का छिड़काव करते हैं और जिससे कि आपके कमरे का जो नमी है वो पचासी से नब्बे प्रतिशत तक बनी रहे और करीब चौदह से पंद्रह दिन के उपरांत हमारा मशरूम निकलना शुरू हो जाता है और चार से पाँच दिन में मशरूम हमारा परिपक्व हो जाता है और इस मशरूम को हम आसानी से अंगूठे की मदद से तोड़ करके उंगली से निकाल लेते हैं और उसके बाद दो तीन दिन बाद जहाँ पे गड्ढे बन जाते हैं वहाँ पे हम पुनः आवरण मृदा को बिछा देते हैं, डाल देते हैं, जिससे कि वो गड्ढे भर जाएं और डेली हमको दिन में एक बार या दो बार, ये निर्भर करता है कि उस समय के तापमान कितना है, हम पानी का छिड़काव करते रहते हैं।
तो इस तरह एक बार हमारा मशरूम निकलना शुरू होता है तो करीब ये मशरूम हमारा छः वीक तक, करीब बयालीस से पैंतालीस दिन तक निकलता रहता है। और जितना हमने कंपोस्ट उपयोग में लाते हैं उस कंपोस्ट भार का करीब सत्रह प्रतिशत तक हमें मशरूम उत्पादन होता है। यदि हम आर्थिक विश्लेषण की बात करें तो एक किलो Button Mushroom उत्पादन में हमारी जो कॉस्ट ऑफ cultivation आती है, जो लागत आती है, वो करीब पैंतालीस से पचास रुपये आती है, जबकि एक किलो Button Mushroom का बाजार में जो मूल्य है एक सौ बीस रुपये से एक सौ पचास रुपये है। इस प्रकार किसान भाई एक किलो Button Mushroom पे करीब पचास से सौ सत्तर रुपये तक का आर्थिक लाभ अर्जित कर सकते हैं। दूसरा जो पर्वतीय क्षेत्रों के लिए मुख्य मशरूम है वो है ढींगरी मशरूम। ये मशरूम बहुत ही सरल होता है इसके उगाने की विधि, और इसके लिए हमको न ही कंपोस्ट बनाने की आवश्यकता होती है, न ही आवरण मृदा तैयार करने की आवश्यकता होती है, और इसका जो जीवन चक्र है वो भी बहुत ही अल्प समय का होता है। ढींगरी मशरूम के लिए हम किसी भी प्रकार के कृषि अवशेष का प्रयोग करते हैं, लेकिन ये पाया गया है कि जो गेहूं का भूसा होता है वो इसके लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त है। तो सर्वप्रथम हम किसी भी टैंक में सौ लीटर पानी लेते हैं और इस पानी में हम सात से दस ग्राम कार्बेंडाजिम और एक सौ बीस से एक सौ पचास मिलीलीटर फॉर्मलिन डाल करके एक सॉल्यूशन तैयार करते हैं, एक घोल तैयार करते हैं। और उसके बाद एक बोरे में दस किलो भूसे को भर करके उसका मुंह बंद करके इसको हम इसमें सोलह से अठारह घंटे तक भिगो देते हैं। जब हमारा भूसा पूर्ण रूप से मॉइस्चर, अ, प-, नमी अब्जॉर्ब कर लेता है, अवशोषित कर लेता है, उसके सोलह से अठारह घंटे बाद हम इसको निकाल करके फर्श को साफ करके उस पर इसको फैलाते हैं और इसे हमको सूखने देते हैं। जब भूसे में नमी की मात्रा करीब पचपन से साठ प्रतिशत तक होती है तब हमारा भूसा बिजाई युक्त हो जाता है। इसमें हम ढींगरी मशरूम का बीज मिला लेते हैं। तो प्रति क्विंटल इस माध्यम में हम करीब दो से ढाई किलो बीज मिलाते हैं और करीब हम चार से पाँच किलो की पन्नी में इसको भर देते हैं। लेकिन हम साथ में ये भी ध्यान रखते हैं कि पन्नियों में हम चारों तरफ से दस बारह से छोटे-छोटे छेद कर लेते हैं, जिससे वायु का आवागमन इसमें होता रहे। इसके बाद इन पन्नियों को उठा करके जो हमारा फसल कक्ष है उस कक्ष में ले जा करके रख देते हैं और करीब दस से बारह दिन में हम ये देखते हैं कि पन्नी में चारों तरफ सफ़ेदी फैल गई है, मतलब ढींगरी मशरूम का स्पान जो है पूरे सबस्ट्रेट को कॉलोनाइज कर लिया है। और करीब बारह दिन बाद जब ये हमको सफ़ेदी दिखाई देती है तो हम पन्नी को चाकू या ब्लेड की मदद से काट करके निकाल देते हैं और निकालने के बाद उसके दूसरे दिन पर के शुरू से हम इस पर पानी का छिड़काव दिन में एक बार या दो बार करते हैं। और करीब छः से सात दिन बाद हम ये देखते हैं ढींगरी मशरूम के पिन हेड जो हैं, प्रारंभिक जो अवस्था है वो बैग में चारों तरफ से निकलने हुई दिखाई देती है। जब ये तीन से चार दिन में हमारा तोड़ने योग्य हो जाती है। जब हम मशरूम की तुड़ाई करते हैं इस तरह से हमको करीब तीन से चार फ्लशेज मिलते हैं, मतलब एक बैग में पूरा भरा हुआ मशरूम हमको दिखाई देता है। और जितना हम सूखा हुआ भूसा लेते हैं उसका करीब साठ से सत्तर प्रतिशत ढींगरी मशरूम का इस उत्पादन होता है।
इस तरह हम देखते हैं कि ढिंगरी मशरूम जो है हमारे पैदावार में भी बहुत ज़्यादा है। Button Mushroom में जहां हम 17 से 17 प्रतिशत तक हमको उत्पादन मिलता है, वहीं पर ढिंगरी मशरूम में हमको 60 से 70 दिन तक उत्पादन मिलता है और 60 से 70 प्रतिशत उत्पादन जो है हमको सिर्फ वो एक महीने के अंदर मिल जाता है। दूसरी चीज़, ढिंगरी मशरूम <coughs> जो है उस मशरूम को हम धूप में सुखा करके करीब छः महीने तक हम आसानी से रख सकते हैं और जब भी आवश्यकता होती है उसे हम गुनगुने पानी में डाल करके हम प्रयोग में ला सकते हैं। तीसरी चीज़, ढिंगरी मशरूम के पाउडर हम बना सकते हैं और उस पाउडर का हम विभिन्न मूल्य संवर्धित उत्पाद भी बना सकते हैं। तो इस प्रकार किसान भाई देखेंगे कि ढिंगरी mashroomkikheti जहां पर अत्यंत सरल है, वहीं पर इसका उत्पादन भी बहुत ज़्यादा है। यदि हम आर्थिक विश्लेषण की बात करें तो ढिंगरी मशरूम के उत्पादन में हमको 20 से 25 रुपये प्रति किलो की आ, लागत लगती है, जबकि इसका बाजार मूल्य 70 से 80 रुपये प्रति किलो है। तीसरा जो मशरूम है किसान भाई ले सकते हैं वो है दूधिया मशरूम। दूधिया मशरूम के लिए हमको अधिक तापमान की आवश्यकता होती है और साथ ही साथ नमी की भी आवश्यकता होती है। तो ख़ास तौर से अप्रैल से जुलाई का महीना जो होता है वो दूधिया मशरूम के लिए उपयुक्त होता है और इसके लिए जो आवश्यक तापक्रम है वो 28 से लेकर के 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। तो दूधिया मशरूम का जो उत्पादन तकनीक है इन दोनों मशरूम के मध्य का है। शुरू के शुरू का जो हम प्रोसेस करते हैं, इसमें माध्यम का उपचारित करते हैं, वो ढिंगरी मशरूम की तरह होता है। मतलब हम पानी लेते हैं, पानी में कार्बेंडाजिम और फॉर्मलिन का घोल बनाते हैं और उसके बाद इसमें भूसे को डाल करके 16 से 18 घंटे तक भिगोते हैं और भिगोने के बाद भूसे को निकाल करके सुखाते हैं और उसमें फिर दूधिया मशरूम का जो बीज है उसको हम डालते हैं। इसमें जो बीज डालने की दर है वो 4 से 5 प्रतिशत माध्यम के भार पर है। मतलब एक किलो माध्यम में हम करीब 40 ग्राम बीज को डालते हैं। तो किसान भाई जब भी हम बीज डाल देते हैं तो पन्नी से पन्नियों के अंदर हम करीब पाँच से दस किलो तक माध्यम को भर करके हम अपने फसल कक्ष में रख देते हैं और करीब हम ये देखते हैं कि 14 से 15 दिन में हमारा जो कवक जाल है वो पूरी तरह से फैल गया है। और कवक जाल को फैलने के बाद हमको इसके ऊपर आवरण मृदा को बिछाने की आवश्यकता होती है। इसमें हम जो आवरण मृदा लेते हैं वो एक भाग हमारा जो गोबर की मिट्टी खाद होती है पुरानी सड़ी हुई वो लेते हैं और एक भाग जो हमारा बलुई मिट्टी होता है वो लेते हैं और इसको हम चार प्रतिशत फॉर्मलिन के घोल से उपचारित करते हैं। उपचारित करने को अड़तालीस से बहत्तर घंटे तक करते हैं और उसके बाद हम करीब ढाई से तीन सेंटीमीटर मोटी परत इसके ऊपर बिछा देते हैं बैग के ऊपर और करीब चौदह से पंद्रह दिन के पश्चात हमारा दूधिया मशरूम का उत्पादन शुरू हो जाता है। दूधिया मशरूम देखने में बिल्कुल ही सफ़ेद दिखता है, काफ़ी ये हार्ड होता है और खाने में भी काफ़ी अच्छा होता है। इसकी जो सेल्फ लाइफ है, इसका जो जीवन है वो बटन और ढिंगरी मशरूम की अपेक्षा ज़्यादा है। इसमें रेशे की मात्रा बहुत ही ज़्यादा होती है, इसलिए ऐसे लोग जिनको कि पेट की बीमारियां होती हैं उनके लिए दूधिया मशरूम काफ़ी उपयुक्त है। और दूधिया मशरूम का अगर हम देखें, आर्थिक विश्लेषण की बात करें तो एक किलो दूधिया मशरूम उत्पादन में हमारा करीब 25 से 30 रुपए की लागत आती है, जबकि इसकी जो बाजार मूल्य है वो करीब 70 से 80 रुपए किलो है। इस प्रकार प्रति किलो दूधिया मशरूम उत्पादन से हम करीब 30 से 40 रुपए का आर्थिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं।